भले ही भारतीय टीम हार गई हो और आप निराश भी हो गए होंगे, लेकिन कई कंपनियां मैच से पहले ही जीत चुकी हैं। यह जीत होती है बाजार की। फिक्सिंग की बात नहीं करूंगा, अर्निंग की बात करूंगा। अर्निंग के साथ शमी के साथ जो किया जा रहा है और भारत की हार की असली वजह क्या है, सभी की बात करूंगा। वीडियो को आप शेयर करना। देखिए, विराट कोहली से आप गुस्सा हैं, रोहित शर्मा से आप गुस्सा हैं, केएल राहुल से आप गुस्सा हैं, हार्दिक पांड्या से भी आप गुस्सा हैं, भुवनेश्वर से भी आप गुस्सा हैं, मगर mohammed shami से आप नफरत करते हैं। किसी खिलाड़ी को सिर्फ इस वजह से निशाने पर लेना कि यह सिर्फ एक विशेष धर्म से है, यानी कि मुसलमान है और मैच वाले दिन ज्यादा रन लुटा दिए और चला भी नहीं, सिर्फ यही वजह थी नफरत करने की। मुझे लगा था क्रिकेट एक टीम गेम है, इंडिविजुअल गेम नहीं है। हार जीत एक कंबाइंड एफर्ट से आप आंक सकते हैं, लेकिन यहां तो गेम ही अलग चल रहा है दोस्त। देखो, एक सिंपल सी बात है, इंडिया में दिमाग से चिंटू और हैसियत से चरण चूसक लोगों का सर्वप्रथम काम क्या होता है जब ऐसा कुछ होता है? पहला, इंडिया अगर जीत जाती है तो जय हो जय हो जय हो वाला गाना चलता है। अगर हार जाती है तो ये लोग ना पन्ना प्रमुख वाला काम करते हैं, लिस्ट निकालते हैं और देखते हैं कि इसमें कितने सवर्ण हैं, उनको साइडलाइन करते हैं। फिर देखते हैं इसमें कितने मुस्लिम लोग हैं, अगर हैं तो उनको वो टारगेट मिल जाता है। और जो माँ बाप ने सिखाया होता है तो सोशल मीडिया पे उसकी उल्टियां करना शुरू कर देते हैं और वही उल्टियों को लेकर के आप लोग साफ नहीं करते, उस उल्टी को प्रसाद के रूप में ग्रहण करना शुरू करते हैं। तीसरा इनका क्या होता है काम कि अगर मुसलमान भी ना मिले तो दलित कौन है इसके अंदर, उसको टारगेट किया जाता है। आपको याद है कि ओलंपिक में वीमेन हॉकी टीम ना सेमीज में पहुंच चुकी थी, लेकिन वहां वो हार गई थी। वंदना कटारिया को टारगेट किया गया था और कई बार यह कहा गया था कि आपको पता है कि हॉकी टीम क्यों हारी महिला की, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा दलित लोग खेल रहे थे। बताइए, दिमाग तो इस हद तक सड़ गया है, खेल को खेल की तरह नहीं लेते हैं ये लोग। इंडिया हार गई, उसकी कुछ वजह है, आगे मैंने आपको बताया है। अगर किसी प्लेयर को आपको जज करना है तो उसके स्टैटिस्टिक्स को देखो, उसके परफॉर्मेंस को लेकर के जज करो ना। कास्ट, कम्युनिटी और कम्युनल होकर के आप मत करो। लेकिन ये चिंटू लोग ना दिमाग उधार पे लेके चलते हैं ना। ये वही लोग हैं जो शमी को गद्दार, बिकाऊ और फिक्सर कह रहे हैं और गालियों से नवाज रहे हैं। ये वही लोग हैं, बस 2 महीने पहले आप देख लीजिए, खूब तालियां पीट रहे थे। लॉर्ड्स के मैदान में इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैच में 5वें दिन वो शमी और जसप्रीत बुमराह की जोड़ी ही थी जिसने हार के मुंह से बचाया था। 70 गेंदों पर 56 रनों की करियर बेस्ट पारी के साथ शमी के हर शॉट को सबके दिलों को जीत लिया था। आप वाह वाह कर रहे थे, आप तालियां पीट रहे थे। अब इतनी जल्दी आप भूल भी जाते हैं। भूलने का कारण है ना, जिससे उधार लिया आपने जाके लौटा दिया तो आप भूल गए। देखिए, मैच में पाकिस्तान 10 विकेट से जीता है, तो इसका मतलब यह है कि विकेट किसी ने नहीं लिया, ना भुवनेश्वर ने, ना जसप्रीत बुमराह ने, ना वरुण चक्रवर्ती ने, ना रविंद्र जडेजा ने। कोशिश सब ने की लेकिन सफलता नहीं मिली।
फिर भी आप शमी को निशाना बना रहे हो, क्रिकेट खेल को आप निशाना बना रहे हो, फिक्सिंग कह रहे हो। यार एक बात सुनाऊं, ये सारी घटना होने के बाद ना सभी लोग अब जितने भी दिग्गज लोग हैं वो सब अब शमी के साथ खड़े हैं। इरफान पठान हो, सचिन तेंदुलकर हो, युजवेंद्र चहल हो या फिर हर्षा भोगले हो, सभी ने ट्रोल्स को मुंहतोड़ जवाब दिया है, आपको पता है। लेकिन सोशल मीडिया पे सहवाग ने भी ट्वीट किया और कहा कि mohammed shami पर ऑफलाइन हमले चौंकाने वाले हैं, हम उनके साथ खड़े हैं, वह एक चैंपियन है और जो भी भारतीय टीम का कैप पहनता है उसके दिल में भारत बसता है। शमी हम आपके साथ हैं, अगले मैच में दिखा दो अपना जलवा, ये ट्वीट था। इतनी सारी बातों के बीच में अब मैं कांग्रेस के पास भी जाना चाहता हूं। राहुल गांधी ने बोला कि शमी हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन कांग्रेस के नेशनल मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं राधिका खेर, उनका जिक्र करना जरूरी है। 152 लक्ष्य का पीछा करते हुए पाकिस्तान ने 10 विकेट से जीत हासिल की थी। ऐसे में राधिका खेर ने सोशल मीडिया पर न केवल अपनी खुशी जताई बल्कि भारत की हार को भक्तों की हार करार दिया। अब देखो, ये इंटरप्रिटेशन करना बहुत आसान है, है ना? मैं तो इस तरह से इंटरप्रिटेट करूंगा ना, क्योंकि आप ट्वीट का टाइम देखिए, मुझे समझ के परे है कि ट्वीट क्यों किया गया। अगर मैं इसका मतलब ये ना निकालूं तो क्या निकालूं? आप तो पाकिस्तान जीत का इंतजार कर रहे थे, भारत की हार का इंतजार कर रहे थे। अब ये ट्वीट देखने के बाद ना जब लोगों ने सवाल किया तो मैडम कहती हैं कि मैंने इंडिया वर्सेस पाकिस्तान पे तो बोला ही नहीं है। गजब हाल है। तो आपने किस पे बोला है? टाइमिंग देखो, डेट देखो, सारी चीज तो यहां देखो। कांग्रेस का जितना नुकसान बीजेपी की पार्टी ने नहीं किया, रीजनल पार्टीज ने नहीं किया, उससे ज्यादा नुकसान तो आप जैसे लोगों ने किया। 2019 में जो उनकी राहुल गांधी की जो मैनेजर थी, उन्होंने भी ये खेल खेले हुए थे, करोड़ों रुपए कमा के चली गई वो। अब देखिए आगे चलते हैं, फिक्सिंग की बात नहीं बल्कि अर्निंग की बात भी आपको पता होनी चाहिए। देखो, TV sports channel Star Sports ने साल 2015 से और 23 तक होने वाले सभी आईसीसी के इवेंट्स के जो राइट थे वो खरीदे हैं। कितने में? 198 करोड़ डॉलर के। कितने होते हैं? करीब 15,000 करोड़। यानी भारी पैसा इसमें निवेश किया गया था। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कैसा होता है? ब्रॉडकास्टर्स की सिंपल सी डिमांड होती है कि हर टूर्नामेंट के स्केड्यूल में आईसीसी का कम से कम जो एक मैच है ना वो इंडिया पाकिस्तान करा दीजिए, वसूली अच्छी हो जाएगी, तो वसूली बन जाते हैं और ऐसा होता भी है। बात करें साल 2012 की तो आपको याद भी होगा, अभी तक तकरीबन हर आईसीसी के टूर्नामेंट में भारत और पाकिस्तान के मैच को रखा गया है ताकि एक बड़े मार्केट को तैयार किया जा सके। 2019 में भारत पाकिस्तान के बीच हुए मुकाबले का रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे तो उस वक्त जब मैच देखने वालों की संख्या 27.3 करोड़ दर्शक थी, टीवी पर देखा था। 2019 में हुए भारत पाकिस्तान के मैच से स्टार ने 100 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई की थी। इस मैच में 10 सेकंड के विज्ञापन स्लॉट का 25 लाख रुपए में बेचे गए थे।
इतना ही नहीं कि आखिरी टाइम में इन स्लॉटों के दाम को बढ़ा दिया जाता है, है ना, डिमांड को देखते हुए। डिमांड एंड सप्लाई वाला खेल यहाँ पर यह है। कई बार क्या होता है ना कि कम समय में दर्शकों तक अपने ब्रांड तक पहुंचाने के लिए कंपनियां प्रति सेकंड के हिसाब से 3-3.5 लाख रुपए तक चुकाने को तैयार हो जाती हैं, जो कि पिछले वर्ष में अगर आप देखेंगे 3 से 4 गुना ज़्यादा बढ़ गया है। मेरा कहने का मतलब ये है कि 10 सेकंड के लिए करीब करीब आप 30 से 35 लाख रुपए दिए जा रहे हैं। सब कमाते हैं लेकिन आप गंवाते हैं। देखो, अगर आप इकोनॉमिक टाइम्स को अगर आप पढ़ेंगे, उसमें ना एक PVR प्रमुख गौतम दत्ता ने एक रिपोर्ट छापी थी और उन्होंने कहा था जब इंडिया और पाकिस्तान का संडे को जो मैच हुआ था ना, उसमें 35 शहरों के 75 सिनेमा स्क्रीन को स्टेडियम की तरह बनाने की कोशिश की गई थी, जिसमें चीयर लीडर्स भी थी, उनको शामिल किया गया था। इसका फायदा क्या होता है? इसका फायदा यह मिला कि पहले से ही सारे टिकट बिक चुके थे। अब वही सिनेमा NX laser ने भी 25 शहरों में स्क्रीनिंग की थी। अब सिनेमा ही नहीं, 5 स्टार होटल्स हो गए, आपके एयरपोर्ट हो गए, सब जगह ये खेल चल रहा था। 5 स्टार होटल्स में भी अगर आप देखेंगे ना, बुकिंग बाकायदा बुकिंग की जा रही थी, वेबसाइट के थ्रू की जा रही थी। मुंबई के हयात होटल में जाकर के आप देखेंगे तो T20 pavilion बाकायदा बनाया गया था। इसका किराया कितना होता है? 6,666 रुपये, जो पहले ही बुक हो चुके थे। स्टेडियम के अंदर तो ये टिकट की कीमतें कुछ 2 लाख तक भी गई हैं, यानी कि तकरीबन 333% ज़्यादा है ना। ये कमाई लगातार ये लोग करते रहते हैं, हम अपना समय गंवाते हैं। अब देखो, असल वजह मैं आपको बताता हूं कि विराट कोहली की टीम क्यों हार रही है, इसकी कुछ वजह है, है ना। चिंटू वाली थिंकिंग मत रखो ना कि आपने आके बस थमला बोल दिया। हार्दिक इस विश्व कप से पहले ठीक नहीं थे। IPL में भी अपनी जो उनकी टीम थी मुंबई इंडियंस के लिए कोई कमाल नहीं कर पाए थे। इस स्थिति में उनकी पूर्व छवि के हिसाब से अगर आप देखें तो आप भरोसा करना थोड़ा सा विराट कोहली के लिए भारी पड़ गया। हार्दिक पांड्या से गेंदबाजी तक नहीं कराई गई थी। भारत 5 गेंदबाजों के साथ उतरने पर मजबूर हुआ था। इस कारण भारत में धार की कमी साफ दिखाई दी थी। बेहतर होता कि हार्दिक की जगह अगर यदि शार्दुल ठाकुर को खिलाया जाता तो कहीं बेहतर परिणाम निकल सकते थे। बैटिंग के लिए अगर आपने लिया तो बैटिंग भी आपने उनको बाद में भेजा, उनको ना पंत से पहले भेजते तो स्थिति बदल जाती। दूसरी बात, अश्विन को नहीं खिलाना भी कह सकते हैं कहीं ना कहीं एक रणनीतिक भूल भी है। भैया टॉप क्लास स्पिनर है, नहीं खिलाया गया। इसके अलावा टीम के चयन के समय देश के सफलतम स्पिनर युजवेंद्र चहल का चयन नहीं करना यह भी चौंकाने वाला है और कई सारे एक्सपर्ट इसको कह रहे हैं कि ये सबसे बड़ी भूल साबित अब हो रही है। अब देखो, बुमराह हो या mohammed shami हो, दोनों ही रिजवान और बाबर आजम पर कोई प्रभाव नहीं छोड़ सके थे। लंबे समय तक चोट की समस्या से जूझने के बाद लौटने पर वह पहले वाली रंगत में नहीं दिखाई दिए थे। इस कारण वह इस IPL में भी अपनी गेंदबाजी के साथ वो प्रभाव नहीं छोड़ पाए थे। अब देखो, लास्ट में मैं और आप सिर्फ यही दुआ करते हैं कि भारतीय टीम अपनी गलतियों से सीखे इस बार और अपने मैच में आके चल करके जबरदस्त प्रदर्शन करे, है ना, और गौरवान्वित आप लोगों को महसूस कराए। आप तो अपना टाइम गवाएंगे गवाएंगे और ये लोग तो कमा ही रहे हैं अपना, तो बेहतर प्रदर्शन आगे चल के ये लोग करेंगे। साथ ही मैं एक ट्वीट देख रहा था वीरेंद्र सहवाग का, उन्होंने बोला कि पाकिस्तान जीता क्या कि इन लोगों ने बैन हो चुके फायर क्रैकर को जलाना शुरू कर दिया। पाकिस्तान की जीत पर पटाखे फोड़ना गलत बात है, गलत बात है, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन जितनी मैंने वेबसाइट को खंगाला तो कहीं पर भी ये नहीं बोला गया कि पटाखे पाकिस्तान की जीत पर फोड़े गए हैं ना, वो पुष्ट खबर नहीं है, ये अपुष्ट खबर है, वो सब जगह था।
देखिए मैं अपुष्ट क्यों कह रहा हूँ। सोशल मीडिया पे एक उमेश के रे का ये स्क्रीनशॉट देखिए, लिखा है साफ तौर पे कि कल पाकिस्तान की टीम जीत के बाद एक राइट विंग फेसबुक पेज से पोस्ट किया गया कि पाकिस्तान की जीत पर किशनगंज के मुस्लिम मोहल्ले में पटाखे फूटे। जब पुलिस ने तफ्तीश की तो पता चला कि मुस्लिम मोहल्ले में शादी थी, उसी की आतिशबाजी हो रही थी। भारत के दूसरे इलाके में भी यही हुआ होगा, ऐसा ये कह रहे हैं। अब देखिए इनकी बात आप मानो ना मानो, लेकिन जो पुलिस कह रही है वो उनका ये है कि बिना किसी जांच परख के, यानी कि अथॉरिटी की तरफ से पुष्ट अगर ना हो जाए तब तक उस खबर को शेयर करने से बचें। ये बहुत महत्वपूर्ण है।
तुम मुझे एक बात बताओ कि सेंस हम खेल को खेल की तरह क्यों नहीं ले रहे हैं, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। और दूसरी बात यहाँ पर यह है, कई सारे लोग इसमें मैंने देखे, कई पत्रकार ये कह रहे हैं कि पटाखे पाकिस्तान की जीत के लिए नहीं फोड़े गए हैं, एक करवा चौथ के उपलक्ष्य में फोड़े गए। मुझे तो याद नहीं कि पिछले करवा चौथ पे, क्योंकि मेरे सोसाइटी में ना तब पटाखे फूटे थे ना आज पटाखे फूटे, ना करवा चौथ वाले दिन फूटे थे और ना ही पाकिस्तान के मैच जीतने के बाद फूटे। अगर आपकी सोसाइटी में करवा चौथ वाले दिन पहले भी पटाखे फूटते थे तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये भी दो तरह के तर्क आ रहे हैं। अब इस पर कॉमेंट करने से अच्छा ये है स्टे अपडेटेड, स्टे एजुकेटेड, सत्यमेव जयते कह के मैं आपसे विदा ले लूं।